नमस्कार दुस्तों कैसे हैं आप लोग 9 सेप्टमबर 2020 के डेली न्यूस एनलेसिस और एडिटोरल एनलेसिस में आपका स्वागत है एक बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूस है आज इंडिया और चाइना ने LAC Friction Point PP15 से डिसिंगेजमेंट शुरू किया है ये गोगरा होट स्प्रिंग इलाके में आता है इसको मैप में भी आपको दिखाऊंगा इश्यू को समझाने कोशिश करूँगा और न्यूस आज कौन कौन की है तो एकनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए जो कोटा लाया गया था केंदर की सरकार के दौर उसमें तीन कॉश्चन के उपर यहाँ पर सुप्रीम कोट बहस करेगा वो कौन से तीन कॉश्चन से इसको देखेंगे याकूब मैनन जिसने 1993 के बॉम ब्लास्ट में एक निगेटिव रोल प्ले किया था इसने ओवराल अपने भाई टाइगर मैमन की मदद की थी बॉम ब्लास्ट करवाने में मुंबई में 1993 में इसको 2015 में फासी बचला दिया गया अब इसकी जो कबर है मुंबई मरीन लाइन्स में उस कबर को ब्यूटिफाई किया गया है इस रिस्पेक्ट में थोड़ी पॉलिटिकल कॉंट्रोवर्सी हो गई है इसको देखेंगे नैशनल क्राइम रिकॉर्ट ब्यूरो की ओफेंस लिस्ट में आसाम सबसे उपर है इसके बारे में बात करेंगे यूएस F-16 फ्लीट क औरule conrad किसी क्या गेंस्ट भी इस्तामाल करेगा तों इंडिआ करेंगे इससे आप पता कर सकते हूँ किwości कोई सांफ कंट्री से कम नहीं है यूएस ने पास्ट में भी पाकिस्तान को बहुत इस्ट्राँ किया है वह आज भी पाकिस्तान को डिस्ट्रांग कर रहे हैं तो इं नुक्लिर पावर प्रांट में जो नुक्लिर फ्यूल इस्तमाल हो जाता उसके बाद उसको कहां स्टोर करना इस बात को लेके थोड़ी बहस चले इसको देखेंगे वितक करिका इको सेंस्टिफ जोन में श्रिम फार्मिंग की जो दो लीजिस प्रैविट कंपनी इसको दी इस बहारे इस बहुत करेंगे और जैनलिजम में एविडेंस जुटाना क्यों इतना मुश्किल हो जाता है इसके बारे में बात करेंगे और जर्नलिजम में एविडेंस डीप पॉइंट्स ऐसे नहीं दे रखे हैं जो कि हमारे काम आएं यह इंफेट इंडरस्टेंडिंग के लिए भी काम क्यों जो मेन क्रक्स चीज़ हैं वो तो मैं सारी आपको बताऊं गई word of the days लेकते हैं जैंडेवर्स क्रेंडेवर्स क्रेंडेवर्स I'm sorry for my pronunciation pronunciation मेरा कभी-कभी English के कुछ words में बहुत गंदा होता है मैं इस बात को मानता हूं मतलब आपको सही से बतारता हूं मतलब मतलब कोशिश करता हूं टेलिग्राम ग्रूप पे आपको इस लेक्चर की PDF और लेक्टर की नोटिफिकेशन दोने मिल जाए हो सगे दोस्तों तो सुपर थैंक्स को उप्शन दबा के इंपोर्टेंट है यह बता दिया करो कि कौन से पेपर का है तो इसलिए मैं में मेंशन कर देता हूं वैसे काम का है सारे एक्जाम्स में है और एनलेटिकल भी इंपोर्टेंट है समझने के लिए तो पेट्रोलिंग पॉइंट 15 जो की गोगरा होटस्पिंग इलाके इस्टन और नैशन की समिट होने वाले उस बेकिस्तान में वहाँ पे मोदी जी भी जाएंगो जी जिजिंग पिंग आएका चाइना का तो हो सकता है कि इस डिसंगेजमेंट के बाद दोनों की फिजिकल मीटिंग हो जाए दोनों लीडर्स ने नवंबर 2019 से लेके अब तक कोई की थी अप्रेल 2020 में चाइना जबरतस्ती इंडियन लैंड में घुसाया डिसंग्रोजमेंट किया इंगेजमेंट मतब इंख्रोचमेंट किया उसने तो इस कंटेक्स्ट में तब से कोई बात चीत यहां पे नहीं विए फॉरेंट मिनिस्टर्स की बात चीत हुई है डिपें समबर 2022 को अगर आप देखो तो गोगरा हॉट स्प्रिंग का पेट्रोलिंग पॉइंट 15 यहां पे इंडिया और चाइनीज ट्रूप्स डिस इंगेज कर रहे हैं पीछे की तरफ अट रहे हैं बीच में यहां पे एक बफर जोन मनाया जाएगा इस बफर जोन में इंडियन सोल है यह इंपोर्टेंट है इंडिया के लिए इस से ज्यादा दो और पॉइंट इंपोर्टेंट है एक तो है दम्चोप और एक है दिपसांग अगर आप ओवर ओल इस पर्टिकुलर मैप को देखो तो यहां पे ऊपर की तरफ यह जो पीपी टेन टू थर्टीन ब्लॉग इन देवसांग सेक्टर यह वाला जो पर्टिकुलर इलाका है ना यह में क्रूशल पॉइंट है चुकि यह क्रूशल पॉइंट अक्साई चिन को श्याचीन ग्लेशर के टॉप पॉइंट से जोडता है तो इस पर्टिकुलर जगा पे अगर चाइनीज इंक्रोश्मेंट करके बैठे हैं तो वो इंडिया के लिए स्टेटिकली निगेटिव है गल्वन वैली में तो हमने उनको पीछे टकेला गल्वन वैली में ही वो खतरनाक लड़ाई हुई थी ठीके ना जिसमें हमारे 20 जमान शहीद हो गए थे गोगरा होट स्पिंस में पेट्रोलिंग पॉइंट मैं आपको बता दूँ सबसे जादा अगर स्ट्रेटेजिकली तीन पॉइंट्स इंपोर्टेंट थे चाइना के लिए तो उसमें था आपका एक देपसांग प्लेंस एक था आपका गल्वन वैली में श्योक नदी वाला एंगल आ जाता है और एक था आपका पैंगॉंग सो पैंगॉंग सो और गल्वन वैली में तो इंडिया बहुत जादा अग्रसिव हो गया चाइना को डिसिंगेजमेंट करना पड़ा लेकिन देपसांग प्लेंस में काफी लंबे समय से चाइना इंक्रोश्मेंट करके बैठा है ऐसी भी कुछ निदो निकल के आ रही है भारती ओफिशल्स ने बोला है कि इस पर्टिकुलर दो पॉइंट्स को हम लगातार चाइना के साथ बातचीत में लाते रहेंगे। चीफ जिस्टिस ऑफ हिंडिया यू ललिस सब आठ सेप्टेंबर 2022 को इस कॉंस्टिशुशनल बैंच ने तीन कोश्टिशन के ओपर एक्जामिनेशन करने की बात कि एक सो तीनवा जो कॉंस्टिशनल अमेंडमेंट्मेंट था जिसने एकनॉमिकली वीकर सेक्शन को 10% का है कि अगर एकनॉमिक क्राइटीरा के बेसिस पे आप रिजर्वेशन देते हो इस्पेशल प्रोवीजन बनाते हो तो क्या वो ब्रेसिक स्ट्रक्चर ऑफ दो कॉंस्टिशन को वाइलेट करता है पहला कुश्ट ये दूसरा स्ट्रक्चन ये कि क्या बेसिक स्ट्रक्चर कोई मदद मिल नहीं रही तो प्राइवट केसे में प्राइवेट कॉलफ ये नॉर्मल कर आपका कोई रिजर्वेशन नहीं माना जाता है तो क्या बले ही प्राइवेट को कोई सरकारी मदद नहीं मिल लही कशिता एक तो इसकुशन के बरवाद चीत होगी बड़ा इपर्ट का बच्चा है तो उस कंटेक्स्ट में अगर वो अपनी कैटेगरी का benefit ले रहा है लेकिन अगर वो अपनी कैटेगरी का benefit नहीं ले रहा तो उस case में EWS कोटे का benefit नहीं ले सकता मतबर आप SCST OBC हैं SCBC हैं तो आप AWS कोटे में Compete सेट नहीं कर सकते तो अब होता है कि अभी के लिए जब ऊटा नहीं था तो कोटा क्या क्या था जन्रल था तो उसकेस में फचेकार बनाट किए लेकिन सरकार ने सरकार ने बीकर सेट की सब्सक्राइब आप को तो यह तीसरा वाला लोग बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई यह तो गलत बात है आप OBC, SC, ST को EWS में जागा क्यों नहीं दे रहे हैं तो तीन में पॉइंट के ओपर यहाँ पर बातचीत होगी है ठीक है ना Attorney General of India के के विनी कोपाल सरकार को रेप्रेजेंट करेंगे Chief Justice Yu Yu Lalit साहब ने बोला कि इन सारे questions के उपर जो भी counter points वगरा हैं वो यहाँ पर दिये जा सकते हैं EWS कोटे को proper तरीके से यहाँ पर analyze किया जाएगा अगस 2020 में मुद्दा अलड़ी Supreme Court की 3 Judge Bench के सामने पहुचा था Supreme Court की 3 Judge Bench ने बोला कि 103 में Constitutional Amendment को 5 Judge की Bench देखेगी और 5 Judge की Bench finally इसको here कर रही है Article 15 और 16 को amend करके economic basis पे जो reservation देने की बात कर दीती सरकार ने उसको यहाँ पे challenge किया जा रहा है तो क्या economic basis पे यहाँ पे reservation नहीं है न चाहिए दिखें मैं आपको एक बात बताओं दोस्तों यह बात बिल्कुल सही है कि हमारे देश के past में जो upper caste है उन्होंनों lower caste को दबाया है इसमें कोई doubt नहीं है यह बात बिल्कुल सच है एक समय पे जो हमायाँ पे depressed classes थी वह बहुत परिशान थी उनको बहुत प्रताडित किया गया लेकिन जबसे हम आजाद हुएं और जबसे overall यह caste factor हटा है जबसे equality हमारा सम्मिधान आया है legally आप ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं हलाकि अभी भी गाउं में बीहड इलाकों में जहां पर vulnerable caste हैं depressed classes उनको परिशान किया जाता है पूरी तरीके से तो casteless society हमारी नहीं हुई है आज भी बहुत सारे धरम के ठेकेदार अपनी अपनी चलाते हैं लेकिन शहरों में या फिर कह लिए जहां पर लोग पढ़े लिखे हो गया पढ़े लिखे लोगों के अंदर casteism का element कम हो गया है कुछ जगहों पर eliminate हो गया है कुछ जगहों पर कम हो गया है कुछ जगह ऐसी भी है जहां पर लोग पढ़े लिखे हैं लेकिन तब भी अपना casteism फैलाते हैं लेकिन फिर भी दोस्तों देखिए समझे जो अपर caste है उन अपर कास्ट में भी कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बहुत disadvantage है अब हो क्या लगता है जो अपर कास्ट है जो general category में आते हों सब अमीर है क्या सब socially advantage है क्या ऐसा नहीं है उसमें से भी बहुत सारे लोग disadvantage है उन्ही disadvantage लोगों के लिए economically weaker section का quota लाया गया है अब overall reservation में बहुत सारे लोगों का ये बोलना है कि reservation केवल आप social criteria के basis पर दे सकते हैं और ये इंद्रासानी judgment में भी बोला गया था लेकिन बात ये है कि social criteria disadvantage होने का एक proof था पहले था आज की date में economic criteria भी disadvantage होने का एक proof है आप socially disadvantage हो आपको परिशान केज़ें का आप economically disadvantage हो तब भी आप बहुत परिशान होगे गरीबी किस हद तक इंसान की कमर तोड़ देती या आप सब जानते हो मुझे आपको बताने की जरूत नहीं है तो गरीबी के आधार पर अगर यहां पर थोड़ा reservation दे दिया जाए तो उसमें मेरे हिसाब से कुछ भी गलत नहीं है एक गरीब इंसान थोड़ा उपर उठ जाए चुकि देखे पहले जब casteism चलता था आज से 100-200 साल पहले आज से 50-60 साल पहले भी अभी जहां जहां पर चलता है मैं मानता हूं कि आपर caste के लोग lower caste के लोगों को दबाते हैं और कुछ आप आज की डेट में अगर कोई lower caste का इंसान दब रहा है तो भाही गड़ बढ़ है lower caste के इंसान अगर मान lower caste in the sense जो so called बनाई गई थी हमारे आपर हमारी सोसाइटी में धर्म के ठेकेदार ने ठीके ना पतब अपना influence दिखा पाते हैं तो उस contextment को दबाया जाता है बट फिर भी legally allowed नहीं है आप पुलिस के पास जा सकते हैं आप national commission for schedule caste के पास जा सकते हैं आप national commission for schedule caste के पास जा सकते हैं आपके पास बहुत से options available हैं तो social disadvantage हमारी society में exist करता है इसको कोई मना नहीं कर रहा है लेकिन दोस्तों economic disadvantage भी exist करता है economic basis भी बहुत से लोगों को परिशान किया गया तो economic basis पे अगर थोड़ा reservation आ जाता है तो वो मेरे इसाब से गलत नहीं है ठीक है आपकी इसके बारे में क्या राए है आप बताईए एक और Supreme Court की क्या राए है वो हम देखेंगे मुझे तो लगता है कि Supreme Court economic basis पे जो reservation ने उसको assent देने वाला है उसको हाँ बोलने वाला उसको मना नहीं करेगा एक और बात है केंदर की सरकार ने यहाँ पे अपने एफिडेविट में submit किया है कि EWS के लिए जो quota केंदर की सरकार ले किया है यह 10% का यह राजी की सरकारें अपने एकजामों में conduct करेंगी यह नहीं करेंगी यह राजी की सरकार भी depend करता है मतलब यह 10% का economically weaker section का quota मतलब केंदर की सरकार नीचे की राजी की सरकार को फोर्स नहीं कर रही है कि आप यह 10% का quota implement करिए राजी की सरकार को सहुलियत लगती है तो करें ना लगती तो ना करें नेक्स्ट जीयस पेपर थी लिंकेश टू टेरिजम याकूब मैमन जो की एक आतंक वादिये इसकी कवर को ब्यूटिफाई किया जा रहा है लेफ्ट साइट पर आप देख सकते हो एक्चुली ब्यूटिफाई कर दिया गया यह इधर इसकी कवर नजर आ रही है इधर चीफ मिनिस्टर उद्दर ठाकरे को कि आपने इसकी कवर को ब्यूटिफाई होने कैसे दिया गया यह तो आतंक वादिये अभी के लिए जो अपोजिशन महाविकास अगाडी की सरकार वह बोल रही है कि तुमने मॉटल ब्यूटिपी की सरकार के समय पे याकूब मैनन के मॉ ब्यूटिफिकेशन कैसे करने दिया जाया इसके उपर इल्जाम लगाया हाला कि जब एलेडी लैट्स वगरा लगाई गई पुलिस को बाद में पता चला तो एलेडी लैट्स वगरा निकाल भी दी गई यह बाबा कबरिस्तान करके हैं मरीन लाइन्स पे जहां पर ओवराल हटा दी थी तो इसके उपर काफी पॉलिटिक शुरू हो गई बीजेपी अपोजिशन के लोग एक दूसरे के उपर इल्जाम लगा रहे हैं ठीक है तो यह यहाँ पर चाल हुगए एक इवेंट है तो मैंने आपके साथ डिसकस के लिया याकुब अब्दुल रजाक मेमन इ जाके उसको देखेगा आपको आइडिया लगेगा 30 जुलाई 2015 को इसको नाकपुर सेंटरल जेन में फांसी पे चड़ा दिया गया टाइगर मेमन और दाउद इब्राहिम ने मिलके ओवर और इन बॉंबिंग्स को एक्जिक्यूट किया था प्लान किया था और टाइगर मेम इसको बाद में फांसी पे चड़ाया गया अगली न्यूस नैशनल क्राइम रिकॉर्ट्स ब्यूरो में जो ओफेंसेज हुए उस कंटेक्स्ट में आसाम टॉप कर रहा है अगर आप एक्स्टॉर्शन और ब्लैक मेलिंग की बात करो तो एक्स्टॉर्शन और ब्लैक अबादी पे 7.6 केसे औल ओवर इंडिया इसका नैशनल एवरेज है पर एक लाक अबादी भी 0.8 केसे बट नागा लेंड में यह 7.6 सेकेंड हाइस राणाचल प्रदेश में 5.3 इन फैक्ट नागा लेंड की पुलिस का ये बोलना है कि बाई केसे तो पहले से ज्यादा थे पिछले एक साल में बहुत सारी awareness के initiatives चलाए गए हैं पुलिस दोरा help line चलाई गई हैं अगर आपके खिलाफ extortion और blackmailing हो रहा है तो आप पुलिस को बताईए तो reporting बढ़ गई है तो reporting बढ़ने के चलते हमें नागा लेंड में number of cases registered जादर नजर आ रहे हैं extremist organization बहुत पहले स से ही extortion और blackmailing बड़े scale पर कर रहे हैं नागा लेंड के अंदर ठीक है तो 2014 से अब तक extortion और blackmailing में नागा लेंड सबसे उपर है हाला कि overall crime के अगरा बात करो इनन पीनल कोड के अंदर जो crimes होते हैं special और local laws के अंदर जो crimes register किये जाते हैं नागा लेंड में वह बहुत काम है 2021 में per 1 lakh people नागा लेंड में crime थे 67.2 सिर्फ दमनें दियो एक ऐसी unit territory जिसके नागा लेंड से crime कम थे नागा लेंड स्टेट है तो स्टेट में सबसे कम crime per 1 lakh people नागा लेंड में है पर extortion और blackmailing के category में सबसे जादा हैं तो जैसा कि मैंने बता है police officers ने बोला है नागा लेंड के अंदर reporting बढ़ गई है इसलिए हमको ये number बढ़ा हुआ नजर आ रहा है आसाम की बात करें तो आसाम में भी extortion और blackmailing बहुत होती है नागा लेंड से थोड़ी कम होती है लेकिन सबसे जादा अगर आसाम में कोई cases register हुए हैं तो वो sedition के cases register हुए है all over India 2014 से लेके अब तक 475 sedition की cases register हुए है जिसमें से 69 लगबग 14.22% तो अकेले आसाम में register हुए है सेडिशन की cases को register किया जाता अंडर section 124A of the Indian Penal Code आसाम के बाद second number पर आता हरियाना 42 sedition cases पिछले 8 सालों में जहारकण में 40 करनाटका में 38 sedition के cases फिर अगली news जीस पेबर 2 government policies in environmental conservation government cancels lease for shrimp farming in बितर कन इनका इको सेंस्टिव जोन बहिया औरीशा की सरकार ने दो एक्वा कल्चर कंपनीज जो कि श्रिम्प कल्चर में इनकी लीजस को कैंसल कर दिया है इनको लीज दी गई थी भितर कैनिका वाइल लाइफ सेंचुरी के अंदर दो कंपनीज कौन कौन थी थी एक थी औरीशा ए इलजाम लगाया गया कि फिशरी और एनिमल रिसोर्स डिपार्टमेंट है जो उडिसा की सरकार का उसने इस श्रिम्प कल्चर की पर्मिशन दे दी कोई भी इन्वार्मेंटल इंपक्ट असेस्मेंट नहीं हुआ एको सेंस्टिव नेचर को ध्यान में नहीं रखा गया और घूज भी खाई है यहां पर ओफीसर्स ने इस लीज को पाने के लिए इस प्रकार का यहां पर इलजाम लगाए गया और यह केस इसलिए संसरी केस हो गया चुकि एक आर्टियाई एक्टिविस्ट है रंजन कुमार दास जो इस केस को सामने लेके आया थे इनकी मिस्टीरिय इन दोनों के ही लाइसेंस को रद कर दिया चुकि केस बहुत ज़्यादा संसरी केस हो गया तो देखिए डैरेक्टरी और फिशरीज का बोलना है कि पहले यह यह 2007 में कोई श्रीम कल्चर नहीं नहीं किया, 2018 में इनने श्रीम कल्चर शुरू किया, जो डैरेक्टर और फिशर के अगेंस्ट जाके उडिसा हाई कोट में केस दायर कर दिया कंपनी ने, कंपनी इसका सिंपल है, किसी भी कंपनी, किसी भी आप कहलो, लीगल एंटिटी के उपर कोई भी शो कॉस नोटिस अगर सरकारी डिपार्टमेंट देता है, वो दोड़ के पहुंच जाते हैं हाई को किसा आप देखो, मेरे को परिशान किया जारा सरकारी अथर्टिस के दोरा, लेकिन जब यहाँ पर RTI एक्टिविस्ट की मृत्ति हुई, तब overall आप कहलो, ओडिसा की सरकार ने इनकी लीजेस को कैंसल कर दी है, हाई कोट में केस पेंडिंग है, उसमें क्या डिसीजन निकल क जब डिसीजन निकलेगा, तब हम यहाँ पर बात करेंगे, यह बहुत अनफॉर्चुनेट है कि एक RTI एक्टिविस्ट की यहाँ पर मृत्ति हुई है, उसमें भी ऑविसी बात है, यहाँ पर इनकोईरी होगी, तो कुल मिला कि यह जो दो कंपनीज है, इनके पास यहाँ प अंदर unsustainable तरीके से shrimp culture चल रहा था, यह सब इज़ाम यहाँ पर लगाए गया है, और इज़ाम काफी serious है, फिर अगली news, spent nuclear fuel storage should be work out, supreme court का यह बोलना है कि भाई, कुडम कुडम, nuclear power plant के अंदर, जो भी spent nuclear fuel को कहाँ पर save किया जाएगा, देखे, क्या होता है, कि अगर आप, मै इस्तमाल किया जाते है, nuclear power plant के अंदर, तो जब वो immediately small हो जाता है, तो उसको पानी के अंदर रख देते है, spent fuel storage pool में, बे में, ताकि वो ठंडा हो जाए, और उसके बाद उसको कहीं और पर relocate कर देंगे, most probably को relocate करेंगे, away from reactor नाम के spent fuel storage facilities, तो दो प्रकार की storage facilities होती है, जैसे nuclear fuel इस्तमाल हो, उसके बाद उसको spent fuel storage pool में डाल दिया, पानी के अंदर डाल दिया, ताकि वो ठोड़ा ठंडा हो जाए, वो बिल्कुल पास में होता है, nuclear reactor के, और बाद में उसको निकाल के ठंडा होने के बाद, away from reactor spent fuel storage facility में उसको डाल देते हैं, अभी कोडन कोडन के अंद और प्लांट के अंदर जो used nuclear fuel है, इसको proper तरीके से save करने का कोई भी जुगार है नहीं सरकार के पास, तो कुडम कुणम nuclear reactor को बंद किया जाए, ठीक है ना, लेकिन अगर आप देखो, तो सरकार की तरफ से जो representative आए, देखे, bench of justice यहाँ पे डीवाई चंदोचुड साहब है advocate यहाँ पे जोजफ अरिस्टॉटल है, सरकार की तरफ से यहाँ पे representative है, solicitor general तुशार मैता, solicitor general तुशार मैता का यह बोलना है, कि अभी के लिए fuel पानी के अंदर इसको recharge के जा सकता है, यह उसके जा सकता है, लेकिन भूशर साहब, प्रशान भूशर साहब अगेंस्ट में पुतान भूशर साहब यह बोल रहे हैं, कि पहले भी कुदम कुनल nuclear reactor minor hazards के वह से बहुत बार बंद हुआ है, अभी के समय पे हम Fukushima जैसे किसी disaster का इस्तमाल कर रहे हैं क्या, भूशर साहब का यह बोलना है, कि Nuclear Power Corporation of India Limited, जो कि कुदम कुनल nuclear power plant को handle करता है, इसकी responsibility बनती कि spent nuclear fuel क प्रॉपर तरीके से dispose of किया जा, इसके लिए एक AFR facility बनाने की बात की गई थी, पहले 2018 में overall ये बोला गया था कि 30 April 2022 तक किसी भी हार में आप AFR facility बना लो, लेकिन ये AFR facility नहीं बनाई है, 2013 में Supreme Court ने NPCL को time दिया, 2018 तक, 2018 में NPCL ने extension मांगा, तो Supreme Court ने बोला 2022 तक, अभी 2022 म NPCL फिर से extension मांग रहा है, 2026 तक, तो ये क्या मजाग चल रहा है, प्रशांद बूशन साब बोल रहे है, spent nuclear fuel है ये, अगर कोई disaster हो जाता है, तो radiation leakage होगी, कौन responsible होगा है यहाँ पर, ये NPCL वाले तो टाले ही जा रहे हैं, टाले ही जा रहे हैं, देखे, यहाँ पर opposition प्रश इस तक extension मानोगे, हाला कि, Solicitor जनलत तुशान मैता साब का बोलना है, पानी के नीचे है, लेकिन ये बात दी बिल्गोर सही है, कि कल की डेट में अगर कोई nuclear disaster हो जाता है, तो उसके effects बड़े ही dangerous होगे, away from reactor facility में अगर आप spent nuclear studio को बंद कर देते हो, तो reactor में, जो main reactor जहाँ प spent nuclear fuel stored है, तो उससे danger नहीं आएगा, लेकिन अभी nuclear reactor में भी fuel है, उसी के पास पानी के नीचे आपने spent fuel कर रखा है, तो कोई disaster होगा, तो major scale पर होगा, इसी लिए आप atomic energy regulatory board, तमिलनाडू की सरकार के लोगों की बहस चल रही सुप्रीम कोड के सामने, petitioners का बोलना है कि कुडम क और हम nuclear power plant को बंद करो, ठीक है, बूशनर साब बोल रहे हैं कि बंद करना एक extreme step होगा, हम इसको save करने की बात करते हैं, लेकिन NPCIL को जब इतने extensions दिए गे तो तुमने away from reactor facility बनाई क्यों नहीं, तो इस बात को लेकि सुप्रीम कोड ने बहस चल रही, सुप्रीम कोड की कुडम कुडम nuclear power plant की बात करो, तो इंडिया का largest nuclear power plant है, तिरुनेल बेली डिस्ट्रिक साउधन इंडियन स्टेट तमिलनाडू की कुडम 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 में आता है, 31 मार्ज 2002 को इसको बनाना शुरू किया गयता है, इसमें 6 VVER reactors हैं, रशिया के atom straw export, रशियन स्टेट कंपनी के दोरह बनाया जा रहा है, इंडिया की तरफ से है NPCIL, 6000 मेगावाट electricity पैदा करेगा, यह कुडम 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 अगर पूरा बन के तयार हो जाता है, फाइनली इंडिया के लिए बहुत निउस, बुरी निउस, F-16 जो की बड़े state of the art aircraft हैं, और F-16 उड़ते हुए आपको टॉप गन में भी दिखाए गया है, इसके लिए साड़े 400 मिलियन डॉलर दे रहा है US पाकिस्तान को, इस पर्टिकुलर डील को डॉनल्ड ट्रम्प ने कैंसल किया था, डॉनल्ड ट्रम्प ने इस डील को कैंसल किया था, लेकिन जो बाइडन की सरकार ने इस डील को अप्र से, आपने बहुत कम सुनाओगा कि USA इंडिया को ग्रांट देता है, लेकिन पाकिस्तान को दबा के मिलिटरी टरम्स में ग्रांट देता है, तो ये न्यूज ओवराल उन लों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ने समाझना जो कि ये सोचते हैं कि USA इंडिया के अगेंस्ट क और इस डील को यहां पैनाउस किया, पाकिस्तान की एरफोर्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग कर रही है, यूएस में इस पर्टिकॉलर डील के तो, F-16 बेच के, और ओवेसी बात है, अगर ये F-16 किसी जंग में ओवराल यूज होंगे, तो इंडिया के अगेंस्टी य बाला कोट एर स्टाइक में भी पाकिस्तान ने F-16 एरक्राफ्ट का इस्तंवाल किया था, तो यूएस इंडियन केलो अफेर्स किया, इंडियन मैनेजमेंट की फेवर में, और यूएस तो ऐसा बेवकूफ कंट्री है, ये उतना उल्लू कटवा के भी नहीं माने, तालिबा के काउंटर प्रेवलिफिरेशन विंग ने, और यूएस कॉंग्रेस मेंबर्स ने भी रॉनल लिगन को बेगा था कि F-16 मत बेचो इंडिया को, लेकिन तब भी इन्होंने F-16 बेचे, 1990 में 30 F-16 बेचे आने थे पर उसको कैंसल कर दिया गया, अभी के लिए डॉनल्ड ट्र कर रहा है, तो हम अपने हिसाब से काम करेंगे, अगर आप देखो तो 2015 में भी F-16 ओबामा एड्मिनिस्टरिशन द्वारा पाकिस्तान को बेचने की बात हुई थी, उस समय पे फोरेन सेक्रेटरी थे जैशंकर साब, उन्होंने यूएस एम्बेस्डर रिचर्ड वरमा को ब कर रहा है, इस बात को जानते हुए भी कि इंडिया पाकिस्तान के रिष्टे कैसे हैं?